तो चलिए फ्रेंड, आज हम बनाते हैं ड्राई फ्रूट लड्डू। अगर आपको घुटनों में दर्द, कमर दर्द या सर्वाइकल प्रॉब्लम है तो आप एक लड्डू रोज़ाना खाएं, आपकी सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। और ये बढ़ते बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये लड्डू, आप इसे ज़रूर बच्चे को भी दें। तो जिसके लिए देखिए एक कढ़ाई गरम करेंगे और जिसमें एक चम्मच घी डालेंगे। एक कप बादाम लेंगे, जिसे मैंने एक बादाम को तीन से चार टुकड़ों में काट लिया है। आप कोई भी मेजरिंग कप बनाइए या कटोरी, जो भी नाप बनाइए, आप एक ही नाप बनाइए, आपकी ये लड्डू बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ मैंने एक कटोरी के माप से सब कुछ लिया है। और बादाम को देखिए लगभग तीन से चार मिनट हम रोस्ट करेंगे। अब याद रखें फ्लेम एकदम लो रखेंगे, क्योंकि बादाम, काजू या कोई भी ड्राई फ्रूट भूनते हैं तो इसमें फ्लेम हाई नहीं रखेंगे, नहीं तो ये जल जाएगी। और लगभग तीन मिनट के बाद देखिए एक एक कटोरी काजू के टुकड़े हैं, जिसे मैंने एक काजू को तीन से चार टुकड़ा कर लिया है और इसे भी हम डाल देंगे और इसे भी तीन से चार मिनट तक हम भुनेंगे। बादाम मैंने पहले रखा है क्योंकि बादाम को भुनने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसी तरीके से पहले बादाम भुने फिर काजू भुने। और यहाँ देखिए काजू भी भुन चुका है। तो फिर एक कटोरी मैंने ये अखरोट लिया है, जिसे भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काटा है। और ये ड्राई फ्रूट की लड्डू बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और हम इसे शुगर फ्री बनाएंगे तो ये हेल्दी तो है ही। आप आराम से इस सर्दियाँ में इसे बनाकर आराम से दो से तीन महीने स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड देखिए लगभग ये भुन चुका है और इसका कलर भी देख सकते हैं, जैसे जैसे भुना है इसका कलर भी चेंज हो गया है। आप इसे अब रूम टेम्परेचर पर एक महीने तक भी स्टोर कर सकते हैं और फ्रीज में तो आप छः महीने के लिए भी स्टोर कर सकते हैं। तो आप इस सर्दियों में ज़रूर इसे बना के रख लें। और यहाँ देखिए बादाम ये सब भुन चुका है, तब चलिए इसे निकाल लेते हैं। और सेम कढ़ाई में एक चम्मच घी डालेंगे। और फिर ये पंपकिन सीड होता है, इसे हम एक कप लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने एक ही कटोरी का माप लिया है। इसी तरीके से आप कोई भी कटोरी हो या कप हो, एक ही माप ले, बहुत अच्छी रेसिपी बनेगी। फ्रेंड इस सीड को जब तक भुनेंगे कि जब तक इसमें से चटकने की आवाज़ ना आ जाए। आप देखेंगे कि लगभग एक से दो मिनट भुनेगा तो खुद ही इसमें कलर भी थोड़ा सा चेंज दिखेगा और चटकने की आवाज़ भी लगेगी। तब समझ लेंगे कि ये सीड हमारा भुन चुका है। तो फ्रेंड देखिए ये कलर भी चेंज हो चुका है। तब हम इसे चलिए निकाल लेते हैं।
और निकालने के बाद देखिए, इसमें जो भी घी बचा हुआ है, उसी घी में हम ये पिस्ता है, पिस्ता मैंने आधा कटोरी लिया है, पिस्ता डाल देंगे। और ये हरे वाले पिस्ते हैं जिसको मैंने टुकड़ों में थोड़ा सा पतले पतले काट लिया है। और एक बार इसे मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें एक कटोरी किशमिश डालेंगे। आप किशमिश को और पिस्ता को एक ही साथ डालें, क्योंकि पिस्ता और किशमिश को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इसे लगभग एक से दो मिनट में आप देखेंगे ये किशमिश भी थोड़ा सा फूल जाएगी और ये पिस्ता भी अच्छे से भून जाएगा। और यहाँ देखिए फ्रेंड, लगभग दो मिनट हो चुका है और इसका कलर भी चेंज दिख रहा है। तो चलिए अब इसे भी हम निकाल लेते हैं और सबको एक बड़े बर्तन में हम निकालते जाएंगे। फिर एक चम्मच घी लेंगे और जिसमें हम आधा कटोरी ये पोस्ता दाना लेंगे। ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा ड्राई फ्रूट वाले दुकान पे। और इसमें हम एक कटोरी सूखे हुए नारियल होता है उसे हम घिस कर लेंगे। आप चाहे तो नारियल का बुरादा भी ले सकते हैं, लेकिन ये घिस कर लेंगे तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। और इसे भी हम जब तक भुनेंगे कि जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। और इसे भी हम लो फ्लेम पर भुनेंगे और देखेंगे इसको भुनते हुए लगभग पाँच से सात मिनट हो जाएगा, तब इसका कलर चेंज आपको दिखने लगेगा। और यहाँ देख सकते हैं ये कितना अच्छा भुन चुका है। तो चलिए फ्रेंड, अब इसे भी हम निकाल लेते हैं। और सारे मिक्सचर को हम एक ही बर्तन में निकाल के रखते जाएंगे। फिर सेम कढ़ाई में एक चम्मच भरकर घी लेंगे। फ्रेंड, इस रेसिपी को बनाने में लगभग मुझे आधा कटोरी घी लग गया है, तो आप नाप देख सकते हैं। और ये खजूर है जो ड्राई वाले खजूर थे, जिसे मैंने बीज निकाल कर और गर्म पानी में इसे थोड़ा सा फुलाकर और इसे मिक्सी जार में पीस लिया है। आप जितना भी ड्राई फ्रूट का नाप ले उसका दुगुना ये खजूर ले। मैं, मैं दो कटोरी यहाँ खजूर ले रही हूँ और आप देख सकते हैं ये शुगर फ्री है, तो आप इसे बिल्कुल भी टेंशन ना लें कि कोई भी डायबिटीज़ वाले लोग भी होंगे तो इसे आराम से खा सकते हैं। और खजूर को जब तक भुनेंगे जब तक कि इसका पूरा ये पानी भी सूख जाए, क्योंकि हम इसे गर्म पानी में धुले हैं तो इसे का पानी भी सूख जाए और पूरा ये अच्छे तरीके से ड्राई हो जाए। आप देखेंगे कि जब ये भूनते भूनते ड्राई हो जाएगा तो खुद ही इसका कलर भी चेंज और पूरा सेपरेट दिखने लगेगा। तो इसी तरीके से मिक्स करते हुए लगभग सात से आठ मिनट लग जाएगा इस खजूर को भूनते हुए। और आप देखेंगे खजूर से ही बाइंडिंग भी कितना अच्छा आ जाएगा, जिसमें गुड़ चीनी डालने का कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड, सात से आठ मिनट लगभग लग जाएगा इसको भुनने में। और इसी तरीके से इसे मसलते हुए भुनेंगे। आप सही माप से इस रेसिपी को बनाएं, आपको कोई परफेक्ट लड्डू बनने वाली है। आप टेंशन ना लें कि आपकी लड्डू अच्छी नहीं बनेगी, बस नाप का आप सही ध्यान रखें।
और ये देखिए फ्रेंड, लगभग सात से आठ मिनट ये खजूर को भूनते हुए हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड, एक दो बार और मिक्स कर लेते हैं और गैस को हम बंद कर देंगे। और फिर देखिए ये ड्राई फ्रूट जो भी थे इसे हम एक बार मिक्स कर लेंगे। और आप कोई भी बड़े बर्तन में इसे निकालें और फिर इसमें जो खजूर है उसे हम इसमें डालेंगे। और यह ध्यान रखिएगा, खजूर अभी बहुत गर्म है तो इसे हाथ से नहीं छूइएगा, आप इसे इसी तरीके से चम्मच या कलछी कोई भी तरीके से इसे मिलाइएगा। और लगभग इतना अच्छा से मिक्स कर देंगे ताकि ये अच्छे तरीके से सारे खजूर में ये ड्राई फ्रूट मिक्स हो जाए। और जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब इसे हाथ से थोड़ा-थोड़ा मिक्स करेंगे। अभी बिल्कुल भी नहीं छुएंगे क्योंकि खजूर बहुत ही गर्म है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड कितना सारा ड्राई फ्रूट इसमें है और ये सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं इनके गुणों के बारे में बताने लगूँ तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, लेकिन उनका गुण ख़त्म नहीं होगा। और देखिए फ्रेंड, ये रूम टेम्परेचर पर आ चुका है, तब इसे हम हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मिक्सचर खजूर में अच्छे से मिक्स हो जाए और बाइंडिंग भी अच्छे तरीके से होए। और आप इसे रूम टेम्परेचर पर जब आ जाए उसी समय इसे बांधते जाइएगा, ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे। और यहाँ देखिए इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेंगे और आप जिस भी साइज़ की लड्डू बनाना चाहे उस साइज़ की ले और इसे गोल-गोल करते जाए। आप अभी ज़्यादा शेप देने पर ध्यान ना दें, बस इसे हल्का-हल्का ये गर्म ही है तो डालते जाए। और आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट लड्डू बन रहा है और कोई भी दिक्कत नहीं आएगी इस लड्डू को बनाने में और परफेक्ट तरीके से ये लड्डू बनेगी। और ये देखिए फ्रेंड कितना अच्छा ये लड्डू दिख रहा है। आप बस सही माप का ध्यान रखें और ज़्यादा कुछ भी इसमें करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी लड्डू बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो चलिए फ्रेंड इसी तरीके से सारे लड्डू को हम बना लेते हैं। और लड्डू का साइज़ आपके ऊपर है, आप छोटी या बड़ी लड्डू बना लें, मीडियम साइज़ की लड्डू बनाएं और आराम से आप एक एक लड्डू रोज़ाना खाएं, बहुत ही फ़ायदेमंद है। और ये देखिए फ्रेंड हमारे लड्डू बन चुके हैं। तब एक बार इसे अब अच्छे तरीके से हम शेप दे देंगे, क्योंकि हम उस समय थोड़ा सा गरम गरम ही बांधे हैं तो जिस तरीके से हो चुका है बांध दिए थे। अब इसे धीरे धीरे शेप देंगे हम। और इस तरीके से आप सारे लड्डू को अच्छे तरीके से बना लें और कोई भी एयर टाइट डब्बे में रख दें। आप रूम टेम्परेचर पर इसे एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं और फ्रिज में रखेंगे तो आप छः महीने तक भी स्टोर करें, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो ये देखिए फ्रेंड कितना परफेक्टली लड्डू बना है और ड्राई फ्रूट भी कितना अच्छा दिख रहा है। तो फ्रेंड आप इस रेसिपी को इस सर्दियाँ में ज़रूर बनाएं और सभी को दें, बहुत ये फ़ायदेमंद है ये लड्डू। तो चलिए फ्रेंड आप एक लड्डू को हम इसे तोड़कर दिखाते हैं।
और ये देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा ये लड्डू है, अंदर से भी पूरा बंधा बंधा है। तो चलिए इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ ये रेसिपी कैसी बनी थी। तो चलिए फ्रेंड, लड्डू की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें। तब तक मिलती हूँ आपके साथ नई रेसिपी में।